हेलो एवरीवन, आज का ये वीडियो इंपॉर्टेंट रहने वाला है ट्वेल्थ बायोलॉजी स्टूडेंट के लिए। तो क्या ऐसा कारण है ट्वेल्थ बायोलॉजी वाले स्टूडेंट एम्स से नर्सिंग नहीं कर पाते या गवर्नमेंट साइड से नर्सिंग नहीं कर पाते? उसके मेजर रीजंस हैं। एक तो सबसे बड़े तो पेरेंट्स हो गया और दूसरा हो गया अनअवेयरनेस। एक तो जल्दबाजी ज्यादा करना और अनअवेयरनेस, अवेयर नहीं होते। जैसे एम्स का फॉर्म निकल गया, अभी मेरे पास बहुत सारे स्टूडेंट के पेरेंट्स का कॉल आ रहा है, सर मेरे बच्चे को एम्स से नर्सिंग करानी है, कैसे कराओगे, है ना। तो ये वीडियो आपके लिए है, पेरेंट्स के लिए है और ट्वेल्थ बायोलॉजी स्टूडेंट के लिए है। अगर ये वीडियो आपको इंपॉर्टेंट लगे, महत्वपूर्ण लगे, आपके आसपास ट्वेल्थ बायोलॉजी का कोई स्टूडेंट है, ट्वेल्थ बायोलॉजी के स्टूडेंट के पेरेंट्स हैं, उन तक ज़रूर पहुंचाए ताकि वो उनके लिए हेल्पफुल रह सकते हैं और अपने आ, वो भी अपने जो चाहते हैं वहाँ से नर्सिंग कर पाएँ और अपने बच्चों के भविष्य को सुनिश्चित करें। तो दोस्तों आप वीडियो को लाइक कर सकते हो और चैनल को सब्सक्राइब करते हैं। चलिए अपन मूव करते हैं आगे की ओर। देखेंगे कि BSC nursing कौन कर सकता है। BSC nursing कौन कर सकता है? तो जो ट्वेल्थ में जिसकी बायोलॉजी थी, ट्वेल्थ में जिसकी बायोलॉजी थी, तो अपने क्या होता है, जैसे बंदा ट्वेल्थ बायोलॉजी ले लेता है, मेजोरिटी अब तो गांवों में भी ट्वेल्थ बायोलॉजी होने लगी, पहले तो मतलब बड़े शहरों में ही थी तो कम से कम 25 किलोमीटर दूर जाना पड़ता था। अब तो प्राइवेट स्कूलें भी आ गई, गवर्नमेंट स्कूलें भी आ गई, तो सब जगह बायोलॉजी अवेलेबल है, तो majority of the student biology लेते हैं। अब प्रेशर इतना है किसका, सोशल स्टेटस का, social status and government job का, surety of the government job. इसकी वजह से क्या हो रहा है कि जैसे बच्चा ट्वेल्थ से निकलता है, उसके पेरेंट्स पहले से प्लान करके रखते हैं कि इसको तो भेजना है भाई साहब कहाँ पे, नीट के लिए, कहाँ पे इसको तो भेजना है, कहाँ पे, नीट के लिए, है ना। तो नीट में समथिंग अराउंड जैसे बच्चा कोटा जाता है तो दो साल में तीन लाख रुपया तो एक्सपेंस कर ही देता है। कभी कभी तो eleven plus twelve foundation course के साथ जाता है। फिर आप देख लेना, ये सच्चाई है, आपके आसपास देख लेना, समथिंग अराउंड 90 परसेंटेज स्टूडेंट का नीट में जो स्कोर रहता है वो 350 से 400 तक रहता है, है ना, 350 से 400 तक रहता है। समझ में आ गया? वैसे देखें तो बहुत कम ऐसे चांसेस होते हैं और एक परसेंटेज एक्सेप्शनल होता है जो बच्चा इलेवन ट्वेल्व में उतना स्टैंडर्डाइज नहीं है, उसकी लाइफ स्टाइल, उसकी इच्छाएं से ही आपको पता चल जाएगा कि बोलते हैं ना अपने पालने में ही पेड़ दिख जाते हैं। तो एक परसेंट ऐसा होता है जो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी कर पाता है, बाकी सबको पता होता है कि इतने मार्क्स ही आने वाले हैं। तो जब आपने आपके बच्चे को इलेवन से ही टेन से ही आइडेंटिफाई कर लिया कि भाई इसका यहाँ तक लेवल है, तो अपने लिए नीट के बाद एक अच्छा ऑप्शन है BSC nursing.
अब देखें BSC nursing और एमएससी नर्सिंग, इसके बहुत सारे वीडियो में लेके आऊंगा। इसमें अगर देखें, अगर आप देखो स्टेट गवर्नमेंट के जो डॉक्टर होते हैं नीट के बाद एमबीबीएस करने के बाद पाँच साल के कोर्स करने के बाद उनकी salary something around sixty to seventy thousand होती है। वही एम्स में अगर आप लगते हो BSC nursing करने के बाद तो स्टार्टिंग सैलरी एटी थाउजेंड समथिंग है, तो कोई डिफरेंस तो नहीं है। तो इतना प्रेशर क्यों? अगर वो मीडियम स्टैंडर्ड स्टूडेंट है तो उसके लिए आप प्लान कर सकते हो बेटर। अब मैं ऐसा नहीं बोल रहा हूँ नीट की प्रिपरेशन मत कराओ, नीट की प्रिपरेशन कराओ, ज़रूरी है, ये चीज़ करानी भी चाहिए, लेकिन आपके बच्चे के स्टैंडर्ड, आपके बच्चे के लेवल को देख के आगे बढ़ना चाहिए, ताकि ये इतना आप एक्सपेंस कर रहे हो वो आपका वेस्ट ना हो जाए और फिर बच्चा जब 300 स्कोर करता है तो फ्रस्ट्रेट हो जाएगा कि आगे मुझे करना क्या है। अब देखें, अपना मेन मुद्दा ये है कि क्यों BSC nursing एम्स से नहीं कर पाते। जैसे BSC nursing एक तो होती है अपने एम्स से और एक होती है स्टेट गवर्नमेंट। अब मेरे को कल ही कॉल आया था किसी का, बंदा प्रिंसिपल है कॉलेज में, उसका कॉल आया कि यार मेरे बच्चे को एम्स में BSC nursing करानी है, तो एम्स में क्या मेल BSC nursing कर सकते हैं? नहीं, एम्स से मेल BSC nursing नहीं कर सकते एडमिशन। अब क्यों नहीं कर सकते, कैसे नहीं कर सकते, वो एम्स की पॉलिसी है। पूरी की पूरी सीटें कितनी कौन कर सकती हैं, तो फीमेल। इंडिया में कितने एम्स है, तो 22 एम्स है, तो समथिंग अराउंड 1800 सीटें हैं एम्स की, किसकी, BSC nursing की। 1800 से ज़्यादा ही होगी, हर एम्स में कम से कम 100 सीटें हैं। अब मेल क्या करे, लड़के क्या करे, तो आप देखोगे आप कर सकते हो BSC nursing कहाँ से, स्टेट गवर्नमेंट से। अगर राजस्थान से हो तो आपको क्या करना है, आरयूएचएस का ट्वेल्थ अभी जो नेक्स्ट वीक निकलने वाला है, एम्स से जिसको करना था भूल जाओ क्योंकि लास्ट डेट निकल गई है। पहले मैंने वीडियो में बताया था लास्ट डेट निकल गई है, अब इस साल तो आप एम्स से BSC nursing नहीं कर सकते। आरयूएचएस नेक्स्ट वीक में आ रहा है, ध्यान रखिएगा, नेक्स्ट वीक में आ रहा है। तो डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सएप का ग्रुप है, आप उसे ज्वाइन कर ले, जब भी आएगा मैं अपडेट कर दूंगा। मैं अपने वागड़ के सभी साथियों को हेल्प कराने की कोशिश कर रहा हूं। अब स्टेट गवर्नमेंट से कर सकते हो, यहाँ से 80% तो महिलाएं फीमेल करेगी और 20% मेल की सीटें रिजर्व है। तो ये एग्जाम आप दे के BSc nursing free of cost कर सकते हो। अब देखें तीसरा रास्ता, अब क्या होता है, मेन रीजन क्या है कि बच्चे प्राइवेट से क्यों करते हैं BSC nursing, गवर्नमेंट में अप्रोच क्यों नहीं करते कि ट्वेल्थ का रिजल्ट आ जाता है, है ना, मई तक आपका रिजल्ट आ जाता है। अब ट्वेल्थ के रिजल्ट आने के बाद हड़बड़ी होती है, यार कहीं से तो एडमिशन लो, कैसे करो क्या करो। तो आजकल आरयूएचएस के entrance exams के बिना आपको BSC nursing का एडमिशन नहीं मिलेगा राजस्थान में। अदर स्टेट के, हर स्टेट के एग्जाम है, आपको entrance exams देना ही होगा, कंपलसरी है। मार्क्स कितने आए वो बाद में देखे, entrance exams देख के ही आपको एडमिशन मिलेगा। दूसरी चीज, नेक्स्ट चीज समझिएगा। अब इसलिए कहाँ पे डीम्ड यूनिवर्सिटी, बच्चे भागते हैं किधर, सीधे डीम्ड यूनिवर्सिटी। पहले तो किसी भी प्राइवेट कॉलेज में एडमिशन ले लेते, वहां से मिलेगा नहीं। अब आरयूएचएस का एंट्रेंस टेस्ट का फॉर्म भरोगे, उसमें एग्जाम दोगे, उसके बाद मिलेगा। अब बच्चे डीम्ड यूनिवर्सिटी की ओर भागते हैं, तो डीम्ड यूनिवर्सिटी में उनका पर्टिकुलर एक एंट्रेंस टेस्ट होता है, वहां से आपको एडमिशन मिलता है। और वहां पे डोनेशन भी तगड़ा चलता है, वहां पे डोनेशन एडमिशन के नाम मात्र से कम से कम एक से दो लाख रुपीज आपको आपसे ले लिए जाते हैं। मध्यम वर्ग का परिवार फिर सोचता है कि यार कैसे भी करके एडमिशन ले लूँ मैं और बच्चा सक्सेस हो जाएगा, चार साल पढ़ लेगा और आगे बढ़ जाएगा। एक चीज़ तो ये होती है। कुछ कुछ डीम्ड यूनिवर्सिटी में नहीं चलता है, वहाँ पे एंट्रेंस टेस्ट से होता है, लेकिन ये हिडन ट्रूथ है, चलता है। आप देख लीजिएगा, आप एडमिशन लेके आपको पता चल जाएगा। अब ये वाली चीज़ हो गई। इसलिए अब आरयूएचएस का एग्जाम कब होता है, मेल के लिए बात करें, एम्स का तो अभी एग्जाम होने को आया, हो रहा है, है ना। आरयूएचएस का एग्जाम कब होता है, तो आरयूएचएस का एग्जाम बड़ा लेट होता है, है ना। आरयूएचएस का एग्जाम जुलाई तक होता है और अगस्त तक होता है। और अपने वाले बंदे कैसे होते हैं यार, कैसे भी करो बच्चे का एडमिशन कराओ, मई से घर पे बैठा है, कब तक करेगा, ऐसे करके जल्दबाजी में करके कहीं ना कहीं एडमिशन की ओर चले जाते हैं। भले लाख रुपया ले ले, दो लाख ले ले, लेकिन बच्चों को पढ़ा ले, अब मेरी चिंता दूर छूटे पड़ेगा। चार साल तक माथा फोड़ी नहीं, अगले बात देखेंगे, उसके बाद जब जॉब की बात आएगी तो किसी कोचिंग को तो करेंगे ज्वाइन और तैयारी कराएंगे। यही मेन एक रीजन है कि अपन गवर्नमेंट के लिए वेट नहीं करते और हो सके उतना जल्दी एडमिशन कराने की कोशिश करते हैं। अब इसके लिए अगर आपको कोई डाउट है, कोई शंका है, तो आप हमारे नंबर eight five zero two zero six five zero eight zero पे संपर्क कर सकते हो, इस पे संपर्क कर सकते हो। नेक्स्ट, एडमिशन का क्राइटेरिया क्या है? आपका ट्वेल्थ पास होना चाहिए, कहाँ पे? बायोलॉजी से, पीसीबी में 50% परसेंटेज से ज़्यादा मार्क्स होने चाहिए, तो आपका एडमिशन वाला प्रोसीजर हो जाएगा। नेक्स्ट देखें, कॉलेज स्टार्टिंग एज तो 17 ईयर से प्लस होना चाहिए, 17 साल से बड़ा होना चाहिए, तो आपको एडमिशन मिल जाएगा। तो ये कुछ क्राइटेरिया है, इन सब क्राइटेरिया के साथ आपको BSC nursing कर सकते हो आपके बच्चे की। और मैंने बता दिया मेन रीज़न। अब हाउ टू अप्लाई, तो आर यू एच एस अगर गवर्नमेंट से करना चाहते हो तो यहाँ पे फॉर्म निकलेंगे, तो उसको भर के एग्जाम देना होगा, जो वेट कर सकते हैं। प्राइवेट में एडमिशन कहाँ मिल सकता है? तो डीम्ड यूनिवर्सिटी में मिल सकता है, वहां से आप कर सकते हो। नेक्स्ट चीज और क्या कर सकते हैं अपन, और क्या कर सकते हैं, यूजुअली इस तरीके से आप प्रोसीजर करके आप एडमिशन ले सकते हो अपने बच्चे का। क्लियर है? अब हमारी ओर से क्या स्पेशलाइजेशन मिलेगा, अगर आप चाहते हो BSC nursing कराना, है ना, इंडिया में अगर गवर्नमेंट साइड देखो या प्राइवेट साइड देखो, सबसे बड़ी चीज ये है कि आप देखो गवर्नमेंट नर्सिंग ट्यूटर की वैकेंसी राजस्थान में कब आई थी, हर स्टेट की देख लो, बहुत रेयरली आते हैं, एक टीचर रहता है वो भी पुराना रहता है, और क्लिनिकल साइड से जो नर्सेज होते हैं उनको ले लिया जाता है। मैं ऐसा नहीं बोल रहा वो कॉम्पिटेंट नहीं है या वो नहीं कर सकते, लेकिन एक होती है परमानेंट जॉब और एक होती है एडिशनल जिम्मेदारी, उसमें डिफरेंस तो मिलेगा कि नहीं मिलेगा। तो ये सब चीज़ें होती हैं। तब बच्चा क्या करता है, पूरा सिलेबस भी नहीं होता है एक से चार साल तक, तो उसका रिजल्ट क्या होगा भाई। कॉलेज में तो आजकल बीएससी, बीएड, बीए ऐसे ही BSC nursing में पास आउट हो जाएंगे, लेकिन जब बच्चा चार साल बाद निकलेगा फिर वो बिगाड़ेगा दो साल कोचिंग में, दो साल बिगाड़ेगा कोचिंग क्लासेस में, फिर किसी का तो सिलेक्शन होता है आपके आसपास, आपके घर के पास में देख लेना किस किस का हुआ है, कितनों का सिलेक्शन होता है। उतने हार्ड वर्क के बाद किसी को मिलता है, किसी को नहीं मिलता है। फिर वो हार्ड वर्क करता है, महीने में 28 दिन ड्यूटी करके कम से कम 10 से पंद्रह हजार रुपया कमाता है प्राइवेट में। और कुछ लोग रूटीन प्रैक्टिस कर रहे होंगे तो ठीक है नर्सिंग की कंडीशन, लेकिन जब आप यही 22 डेज आठ छुट्टियों के साथ महीने में सेंट्रल गवर्नमेंट के साथ अस्सी हज़ार में स्टार्टिंग सैलरी से स्टार्ट करो और हर साल आठ हज़ार रुपये आपके बढ़ जाए, है ना, साल में कम से कम 150 दिन छुट्टियों के।